आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे काला अडूसा की। Justicia_gendarussa Acanthaceae family का प्लांट है। कई प्रकार से हम लोग इसको औषधीय उपयोग में लाते हैं और किस प्रकार से अच्छे स्वास्थ्य के लिए हम इसको उपयोग में ला सकते हैं, आज हम इसको विधिवत जानेंगे। मित्रों, इसको आप कटिंग के माध्यम से घर में गमलों में लगा सकते हैं और कई प्रकार से हमारे स्वास्थ्य के संरक्षण में इसकी भूमिका होती है और आसानी से गमले में लग जाता है। इसकी रूट्स भी आप देख पा रहे होंगे, इसकी रूट्स फैल जाती हैं और काफ़ी अच्छी रूट डेवलपमेंट इसकी होती है। इसके प्रोपेगेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। मित्रों, ये bronchitis, asthma, tuberculosis और लंग्स के अंदर जमे हुए पुराने cough को निकालने वाला होता है। asthma की समस्या लंग्स के लगातार वीक होने के कारण और टॉक्सिन्स के ना निकलने के कारण डेवलप हो जाती है। सांस लेने में भी समस्या आती है, तो ऐसी समस्याओं के लिए बहुत अच्छा ये प्लांट है और बहुत स्ट्रॉन्ग इसका एक्शन है, इसकी पोटेंसी बहुत ज़्यादा है। मित्रों, बहुत ज़्यादा वृद्ध व्यक्तियों में और बच्चों में कम मात्रा में देना चाहिए। ये तत्काल अपना कार्य करता है। 2 से 4 पत्तियां इसकी लेकर उसमें 1 ग्राम आप achyranthes_aspera, जिसको chirchita कहते हैं, chirchita का आप राख मिलाकर और 2 से 4 पत्तियों की राख आप बना लें, दोनों को मिलाकर शहद मिलाकर सेवन करें। आप देखेंगे कि पुराने से पुराने cough को दूर करते हुए bronchitis को ठीक करता है, tuberculosis की समस्या, pneumonia की समस्या, उन सबको ठीक करता है। बहुत अच्छा प्लांट है, हाईली इफ़ेक्टिव है और कोरोना के समय हज़ारों लाखों व्यक्तियों ने इसको उपयोग में लाया और काफ़ी सेफ भी है। आप इसको आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, घरों में अच्छे स्वास्थ्य के लिए लगा सकते हैं, बदलते हुए मौसम में, या फिर पेट में अगर कीड़े हैं, माइक्रोबियल इन्फेक्शन है, इंटेस्टिनल इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन है, इस सब के कारण भी अगर आपको बुखार बना हुआ है तो उससे भी निजात पाने के लिए आप इसके 5 से 10 ml juice का शहद मिलाकर सेवन करें। आसानी से ऐसी समस्याएं भी ठीक कर देता है। मित्रों, इम्यूनिटी को बढ़ाने का कार्य करता है। जॉइंट पेन की समस्या होती है या क्रोनिक rheumatism है, ऐसी समस्याओं के लिए आप इसके पत्र लेकर और सरसों के तेल में आप धीमी धीमी आंच पर पका लीजिए। आप देखेंगे कि 50 मिलीलीटर आप सरसों का तेल लेकर 20 ग्राम ये एपिकल पोर्शन इसका डाल दीजिए। इसमें पत्र भी आ जाते हैं, सॉफ्ट ट्विग भी आ जाती है। धीमी आंच पर पकाने के बाद छान कर कांच के बर्तन में आप भर लीजिए। जब भी आपको कभी जॉइंट पेन हो या फिर कहीं इन्फ्लामेशन या सूजन हो गई हो, रेडनेस हो गई हो, स्किन में कुछ खुजली की समस्या हो गई हो, एक्जिमा जिसको कहते हैं, उन सब को ठीक करने के लिए आप इसका धीमे धीमे मसाज कीजिए।
ऐसी समस्याओं को ठीक करता है, जॉइंट पेन ठीक हो जाते हैं, बहुत इफ़ेक्टिवली ये अपना कार्य करता है। मित्रों, इम्यूनिटी बढ़ाने का भी ये कार्य करता है। HIV के पेशेंट्स हों चाहे कैंसर के पेशेंट हों, इम्यूनिटी कंप्रोमाइज़ हो जाती है और इम्यूनिटी को बनाने के लिए आप इसका, इम्यूनिटी को बनाए रखने के लिए आप इसके सेवन कीजिए, आप इसका decoction बना लीजिए और decoction 2 से 4 पत्र पर्याप्त होते हैं और शहद मिलाकर आप सेवन कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं। काफ़ी इफ़ेक्टिव कार्य करते हुए आपकी इम्यूनिटी को बनाने का, HIV patients में भी हीलिंग करने का कार्य करता है। मित्रों, ब्लड के प्यूरिफिकेशन में भी काफ़ी अच्छी इसकी उपयोगिता होती है और जब हमारा खून साफ़ हो जाता है, ये लीवर के माध्यम से अपना कार्य करता है, लीवर को अच्छे से डिटॉक्स करने का कार्य करता है और लीवर की सेल्स को स्टिमुलेट रखता है, प्रॉपरली लीवर से होने वाले मेटाबॉलिज्म को भी रेगुलेट रखता है और लाइफस्टाइल disorders को ठीक करने के लिए भी काफ़ी अच्छी इसकी हम लोग यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। डायबिटीज़ के लिए या फिर ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए भी आप इसके पत्र का decoction बनाकर सेवन कर सकते हैं। मित्रों, प्लांट्स अपना होलिस्टिक अप्रोच के माध्यम से कार्य करते हैं। वो एसोसिएटेड disorders और एसोसिएटेड disorders की होने वाली जो प्रकृति होती है, पहले उसको पेसिफाई करते हैं, उसको रेमिडिएट करते हैं, फिर उसके बाद उससे एसोसिएटेड डिफरेंट disorders और डिसीज़ को ठीक करने का कार्य करते हैं। मैं समझता हूँ कि एक ही प्लांट कई प्रकार के disorders को ठीक करने में इफ़ेक्टिव होता है और आवश्यकता अनुसार ही इनको उपयोग में लाना चाहिए। अगर आपको आवश्यकता है तो आप इसको उपयोग में लाइए। अधिक मात्रा में सेवन करने से कोई भी औषधि अपना साइड इफ़ेक्ट भी कॉज कर सकती है। अगर आप निरंतर 2-3 महीने तक लगातार शरीर की आवश्यकता ना होने के बाद भी आप इसको अगर लेते हैं तो साइड इफ़ेक्ट भी इसके आते हैं। ज़्यादा मात्रा में अगर आप इसको लेते हैं तो ये contraceptive का कार्य करता है, इनफर्टिलिटी कॉज कर सकता है, मेल इनफर्टिलिटी कॉज कर सकता है। इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। 3 महीने से ज़्यादा अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो आपको कम से कम 15 से 20 दिन का ब्रेक लेना चाहिए, अन्यथा ज़्यादा मात्रा में लेना इनफर्टिलिटी को कॉज कर सकता है। तो ये आपको सेफ्टी लेनी पड़ेगी। कई प्रकार से लीवर डिसऑर्डर्स के लिए, लंग्स की समस्याओं के लिए, ब्लड के प्यूरिफिकेशन के लिए, बार बार होने वाले बुखार के लिए, स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। गमलों में, घरों में आप इसको लगा सकते हैं। आप इसके औषधीय गुणों से आज काफ़ी हद तक परिचित हो चुके हैं। इम्यूनिटी को बनाने के लिए HIV का पेशेंट्स भी अगर हैं, कैंसर के बाद कीमोथेरेपी कराने के बाद भी इम्यूनिटी कंप्रोमाइज़ हो जाती है, उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, इसका रस आप सरसों के तेल के मिलाकर अगर सेवन करते हैं तो वॉमिटिंग को लाने वाला होता है। शरीर के टॉक्सिन्स को निकालने के लिए कई बार हम लोग वॉमिटिंग को इंड्यूस करते हैं, उल्टी लाना हम चाहते हैं, तो उसको लाने के लिए सेफली आप इसके जूस में 10 से 15 ml juice में सरसों का तेल मिलाकर दीजिए, वॉमिटिंग आ जाती है।
पेट के कीड़े निकालने के लिए आप इसका जूस दे सकते हैं। और कानों में अगर दर्द है तो इसको 2 से 3 ड्रॉप इसकी जूस के निकाल कर छान कर कानों में डालिए, कानों का दर्द ठीक हो जाता है। conjunctivitis की समस्या है या ग्लूकोमा की समस्या है, आंखों में रेडनेस हो गई है, आंखों में दर्द रहता है, तो आप इसका इन्फ्यूज़न बनाकर, कोमल पत्रों का इन्फ्यूज़न बनाकर आप ड्रॉपर से 2 से 3 ड्रॉप आंखों में डाल सकते हैं। इन्फ्यूज़न बनाने का साधारण तरीका हमने आपको पहले भी बता चुके हैं। आप क्या कर सकते हैं कि इसका 50 मिलीलीटर पानी को अच्छे से गर्म कर लीजिए और उसके अंदर इसकी कोमल पत्र डाल दीजिए और फिर इसको ढक के रख दीजिए। ढक कर रखने के बाद, ठंडा होने के बाद छान कर आप 1 से 2 ड्रॉप दोनों आंखों में डालिए। conjunctivitis की समस्या, रेडनेस की समस्या, आंखों में होने वाली खुजली आसानी से ठीक हो जाती है। आंखों का विज़न को बनाए रखने का कार्य करती है। रेटिनोपैथी से भी हमें बचाती है। कई बार डायबिटीज़ के कारण रेटिना पे भी प्रभाव आता है, उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। काफ़ी अच्छे इसके औषधीय उपयोग हैं। आप विधिवत आज आपने जाना है। ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर कीजिए। आपके मित्र, आपके सखा, आपके साथी, आपके परिचित, आपके सगे संबंधी जो भी इससे लाभान्वित हो सके उनको जानकारी ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इन्हीं बातों के साथ कल फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ, नए समाधान के साथ। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।